हेलो फ्रेंड्स आप हमें लाइव देख रहे हैं और इस वीडियो में हम क्विक रव्यू करेंगे तो यह है मारे पास पिगन ब्रेंड का क्राउन टू कोफी मग तो हम इसकी स्पेसिफिकेशन पड़े या बेनिफिट पड़े तो हम इसको लगा देते हैं जिससे आप इसका थ्रीडी वर्जन देख सकें मेभी तो यह बारे पास जो है इसको इरो टेड होता रहेगा तो फ्रेंड्स यह आपको दो सेट में मिलेगा ओवन अपको चाहें तो चार सेट Leonard भी आप ले सकते सिंगल पीस भी मैं आपको मिल जैसे 900 रुपय का पड़ेगा तो कई ब्रैंड की हैं जैसे अब ये एक क्या सकते हैं बिगन क्रेजी कप तो इसमें थोड़ा सा डिफरेंड लुक है तो आप जो हम आपको ये बताती है ये कप कैसा है इसकी क्या डिटेल है तो सबसे पहले अगर हम इसकी MRP जो इसमें लिखी हुए है तो आपको ये ओलाइन जो है special discount offer में 200 रुपय के आस पास मिल जाएगा अगर हम इसके और benefit देखें तो इसमें जो है आपको डबल ये वाल है इसमें order free है किसी परकार की कोई smell आपको नहीं मिलेगी और इसका दावा है कि इसमें आपकी liquid जो है एक घंटे तक गरम रहेगी capacity जो है इसमें 180 ml है यानकी 180 ml बट लोगों का दावा है कि इसमें just 150 ml ही आपकी coffee या चाय आएगी अब जो है बात करते हैं इसका review तो friends कई लोगों ने हमें जो है फोटो पोस्ट की है Amazon पर कि ये handle जो है निकल जाता है और हमें भी लगता है कि इसको ये चपकाया गया ही होगा अगर हम stainless steel की quality की बात करें तो इस जो steel है इसका काफी अच्छा है काफी solid है इवन आपके हाथ से गिर भी जाए तो ये survive कर जाएगा अगर हम इसके total net weight की बात करें तो ये हम इसका weight आपको करके दिखाते हैं तो जास्ट इसको हम on करते थे हैं तो बिना किसी cap के ये around 80 gram है या निकी 78 gram और with the lid जो है ये 90 gram के आसपास है तो friends आप अगर हमसके price और पैसा वसूल हम देखें तो हमें लगता है कि ये product जो है 125 रुपय का अगर ये cup है तो ज़्यादा ये महंगा नहीं है हमारे पास freelance brand का भी mug है जिसकी capacity जो है around 350 ml है तो ये थोड़ा सा बहतर जरूर है बट price wise जो है ये triple है ये 3500 का है जब कि ये आपको just 125 का मिल रहा है तो कह सकते हैं कि double से थोड़ा ज़्यादा है triple के आसपास ही कह सकते हैं तो ये देखिए आप stainless steel की जो quality इसकी थोड़ी सी जरूर हलकी है बट कह सकते हैं कि कि इसमें insulation नहीं है यानकि आपकी जो liquid है वो ज़्यादा देर तक गरम नहीं रहेगी तो अगर हमारी personal rye अगर हम दें तो ये हमें cup जो है काफी अच्छा लगा और कई लोग कहते हैं कि coffee के लिए ये जो cup है एक छोटा पड़ता है इसमें चाय जरूर आ सकती है बट coffee जो है लोग ज़्यादा मातरा में पीते हैं तो मैं भी अपनी अपनी सोच का कह सकते हैं friends ये है आप चाहो तो इस product को हमारे दी होए link से अमजों से खरीद सकते हैं तो हमने भी इसको online ही खरीदा है तो price wise जो है ये आपको 200 रुपए special discount offer में और normal price जो है इसका 270 रुपए है और इसके अलावा जो है आपको बजार में या online जो है ये camera कह सकते lens cup है ये भी एक परकार का कह सकते thermos type mug है जिसकी capacity जो है यह होगी कोई question होगा comment box में पूछ सकते हैं और हमने जो है अलमोष्ट यहां पर जितने भी product है उनका quick review डाल दिया है और आने वाले time में जो है हम इसकी proper जो है अलग से video डालेंगे जिससे आपको थोड़ा और अंदाजा हो जाएगा तो कह सकते हैं कि आप इसको जरूर परचेज कर सकते हैं जस्ट इसका handle के साथ जो है थोड़ा सा issue है और इसका जो अगर gap देखें तो वह भी पूरी तरह से air tide है बट अगर आप इसको उल्टा करेंगे मैं भी liquid गिर जाएगा और हम आने वाले time में आपको उसके भी testing करके दिखाएंगे धन्यवाद तो आप हमें subscribe कर सकते हैं और follow कर सकते हैं हमारा जो account जो है Facebook पर भी है Instagram पर भी है Twitter पर भी है तो आप हमें social media में search कर सकते हैं by the name of Sukhdev Dhanijab तो हम जो है video के नीचे link डाल देंगे तो आप कोई question हो किसी भी product के बारे में या आप हमारी कोई help लेना चाहते हो अपना product जो है हमारे पास बेजना चाहते हो तो आप Instagram या Facebook या Twitter पर हमें message कर सकते हैं धन्यवाद